इसका नाम रिमझिम है। ये ACBDtoon primary school में एक टीचर है। एक दिन स्कूल के बच्चों के साथ ट्रिप पे जाने का प्लान बनाते हैं। वे सभी बच्चों को बुलाते हैं। मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ आओ, मुझे तुम्हें कुछ बताना है। आओ आओ, जल्दी आओ। सभी बच्चों के आने के बाद में, देखो बच्चों, हम कल इस स्कूल से एक पार्क में जा रहे हैं। हम सब घूमने चलेंगे। वहाँ हमें देखने के लिए शेर, हाथी, हिरन, मोर और ना जाने कितने सारे जानवर देखने को मिलेंगे। और तो और हमको वहाँ पर खेलने के लिए भी बड़े-बड़े बहुत सारे झूले मिलेंगे और बहुत कुछ खेलने के लिए भी मिलेगा। तो फिर हम सब कल ट्रिप पर चलेंगे। अभी तुम घर जाओ और अपने घर पर सबको बता दो और कल सुबह एट थर्टी तक सभी लोग स्कूल आ जाना। ओके? ठीक है, ठीक है सर, ठीक है। सब बच्चे ठीक है कहकर अपने घर चले जाते हैं। अगले दिन आठ बजे तक सभी बच्चे आने लगते हैं। सभी बच्चों को आता देख rimjhim sir कहते हैं, आओ बैठो यहाँ पर, बाकी के सभी बच्चों को भी आने दो। फिर एट थर्टी तक सभी बच्चे आ जाते हैं। फिर rimjhim sir, चलो बच्चों लाइन में चलो और उस गाड़ी में बैठ जाओ। और फिर सभी बच्चे गाड़ी में बैठ जाते हैं। तभी सर आते हैं और गाड़ी लेकर ट्रिप पर निकल जाते हैं। वे लोग जंगल जंगल, गांव गांव, कच्ची पक्की सड़कों को होते हुए धीरे धीरे वे jholu molu के गांव पहुंचते हैं। वे सभी गांव पार कर लेते हैं। वे सब जब गांव पार कर रहे थे तभी jholu molu वहीं एक पेड़ के नीचे बैठकर आराम कर रहे होते हैं। rimjhim sir jholu molu वाला गांव पार कर चुके होते हैं। आगे रास्ते में उन्हें एक नहर मिलती है। वह उसके पास जाते हैं तो पता चलता है कि नहर के ऊपर बनी पुलिया टूट चुकी है। rimjhim sir गाड़ी से बाहर आकर पुलिया का जायजा लेते हैं और कहते हैं, अरे ये पुलिया तो टूटी हुई है। तो फिर एक बच्चा कहता है, सर अब हम पार कैसे जाएंगे, यहाँ तो रास्ता भी ब्लॉक हो गया है। तो फिर rimjhim sir कहते हैं, हाँ मेरे होनहार बच्चों, ये रास्ता बिल्कुल ब्लॉक हो चुका है, लेकिन हम अभी भी पार्क जा सकते हैं क्योंकि पार्क जाने का दूसरा रास्ता मुझे मालूम है। अब चलो गाड़ी में बैठ जाओ, हम दूसरे रास्ते से पार्क चलते हैं। तो फिर सभी बच्चे गाड़ी में बैठ जाते हैं और rimjhim sir भी गाड़ी की तरफ कदम बढ़ाते हैं। तभी अचानक गाड़ी के पीछे का पेड़ सड़क पर गिर जाता है, जिससे कि rimjhim sir के साथ-साथ बच्चे भी वहां पर फंस जाते हैं। लेकिन rimjhim sir बच्चों से कहते हैं, कोई बात नहीं, हम इस पेड़ को यहाँ से हटा देंगे और फिर गाड़ी निकाल लेंगे। और rimjhim sir उस पेड़ को वहाँ से हटाने की कोशिश करने लगते हैं, लेकिन वो पेड़ काफ़ी ज़्यादा भारी होता है, जिसके कारण rimjhim sir उसे हटा नहीं पाते। तो फिर सारे बच्चे भी आ जाते हैं, लेकिन फिर भी वो पेड़ वहाँ से नहीं हटता। तभी एक बच्चे की नज़र दूर से आते हुए jholu molu पर पड़ती है। वो rimjhim sir से कहता है, rimjhim sir वो देखो, वहाँ पर दो आदमी दिख रहे हैं। ये दोनों इसी पास के गांव में है। मैंने इन्हें आते समय पास के गांव में देखा था। अगर हम उनसे मदद करने के लिए कहेंगे तो हो सकता है वो हमारी मदद करें। और फिर जब jholu molu उनके पास आते हैं तो झोलू कहता है, ये क्या, यहाँ तो तुम सब फंस गए हो। तभी rimjhim sir कहते हैं, हाँ, लेकिन प्लीज़ आप हमारी मदद करें और इस पेड़ को यहाँ से हटवाने में हमारी सहायता कीजिए ताकि हम आगे जा सकें। तभी मोलू कहता है, वैसे मैं ये पेड़ हटा तो सकता हूँ, चलो हटाते हैं। और सभी लोग पेड़ के पास जाने लगते हैं। तभी मोलू कहता है, हाँ मैं अकेले अकेले ही जाऊंगा, तुम सब मेरी बहादुरी देखो। और वो अकेले ही पेड़ हटाने लगता है। वो बहुत कोशिश करता है लेकिन उससे पेड़ नहीं हटता। वहां पर जादुई पत्थर आता है और मोलू से कहता है, बस करो दोस्त, अब मेरी बारी है। देखो मेरे पास इसके लिए दो उपाय हैं। पहला, हम सब मिलकर इस पेड़ को हटा दें क्योंकि एकता की शक्ति के आगे ये क्या है। और दूसरा, मैं जादुई शक्ति से गाड़ी को उस पार कर देता हूँ। देखो मेरे हिसाब से दूसरा ठीक है क्योंकि तुम्हारे पास समय कम है। तो फिर लो। और वो गाड़ी को पुलिया के पार कर देता है, जिससे कि rimjhim sir बच्चों को लेकर पार्क चले जाते हैं। rimjhim sir तो चले गए, लेकिन अगर आपको हमारी कहानी अच्छी लग रही हो तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।